मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel path finder classes Chhapra में। जिन लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारे वीडियोस के अपडेट्स आपको समय समय पे मिलते रहे। ये आपका पार्ट टेन वीडियो है इस चैप्टर का। पार्ट टेन वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पे है। देखिए एट नंबर इनकम्प्लीट क्वेश्चन है, इसमें जोड़ना होगा आपको ए त्रिज्या वाले, ए त्रिज्या वाले एक ठोस गोले को पिघलाकर एक ठोस शंकु के आकार में ढाल दिया जाता है, यानी कि गोले को पिघलाकर शंकु बना दिया जाता है जिसकी ऊंचाई है ए। शंकु की ऊंचाई क्या दी हुई है, ए दी है। तब आधार की त्रिज्या क्या होगी वो ज्ञात करना है। तो एक्चुअल में इसमें क्या होगा कि जो शंकु का आयतन होगा ना, शंकु का आयतन वो तो बराबर होगा ना गोले के आयतन, क्योंकि उसी को पिघलाकर बनाया जा रहा है, तो गोले के आयतन के ये बराबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो शंकु का आयतन क्या होता है, one by three pi R square और एच की जगह इसमें दिया है ए। ठीक है, उसी तरह गोले का आयतन क्या होगा, four by three pi R cube, यानी ए का क्यूब। चलिए पाई और थ्री काट दीजिए दोनों जगह, तो यहाँ से आर स्क्वायर बराबर हो जाएगा फोर ए क्यूब और बटा में ए, यहाँ से ये कट जाएगा ना ए स्क्वायर बार में, तो स्क्वायर को उधर भेज दीजिए रूट में, तो फोर ए स्क्वायर का रूट कितना आ जाएगा आपका, टू ए आ जाएगा। तो त्रिज्या क्या आ गई, टू ए हो गई। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, कह रहा है कि यदि ए और बी छिन्नक के वृत्तीय आधारों की त्रिज्याएं हैं, तो सबसे पहले एक छिन्नक बना लेते हैं। चलिए पहले एक शंकु कंस्ट्रक्ट करते हैं। शंकु इसलिए कंस्ट्रक्ट करते हैं क्योंकि शंकु का भी यूज होगा अभी इसमें, देखिएगा। चलिए शंकु आप बना लीजिए। अब देखिए इसमें हम लोग एक छिन्नक बना लेते हैं, शंकु का एक भाग छिन्नक हम लोग ले लेते हैं यहाँ से, ये आपका एक छिन्नक हो गया। ठीक है, अब इसकी त्रिज्याएं दी हुई हैं, तो इसमें कौन सी त्रिज्या कौन होगी, बड़ा छोटा कौन है, तो यहाँ ए बड़ा है बी से, यानी ये वाली त्रिज्या ए है और ये वाली त्रिज्या बी है। अब क्वेश्चन में ये ये ऐसे मिला देते हैं। अब देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है कि शंकु की ऊंचाई, शंकु की ऊंचाई जिस जिसका छिन्नक भाग है, यानी कि ये टोटल ऊंचाई यहाँ से यहाँ, तो इसको मान लेते हैं कैपिटल एच, ठीक है, पूरी ऊंचाई को, और छिन्नक की ऊंचाई, छिन्नक की ऊंचाई यानी कि यहाँ से यहाँ तक, तो इसको मान लेते हैं स्मॉल एच। ठीक है, चलिए स्मॉल एच हो गया और वो कैपिटल एच हो गया। अब क्या कह रहा है कि दोनों का अनुपात निकालना है, यानी कि ये बड़े वाला एच बटा छोटा वाला एच, ये दोनों का अनुपात निकालना है। तो चलिए ए ओ बी, यहाँ से इसको सी मान लेते हैं और यहाँ से डी मान लेते हैं। इसमें जो त्रिभुज ए सी डी होगा ना, वो समरूप हो जाएगा त्रिभुज ए ओ बी के। कैसे होगा, तो एंगल एंगल से आप पढ़े हुए हैं, ठीक है, छठा चैप्टर में। क्यों? क्योंकि ये नाइन्टी नाइन्टी हो जाएंगे और ये एंगल ए जो होगा दोनों में उभयनिष्ठ होगा, यहाँ भी और इस बड़े वाले में भी, इसलिए समरूप। तो समरूप दो त्रिभुज होते हैं तो उनके संगत भुजा का अनुपात बराबर होता है। तो छोटे वाले त्रिभुज में देखें तो ए सी लिए ये वाला लंब, तो इसमें का क्या होगा, ए होगा ना, उसी तरह इसमें का लिए सी डी छोटे वाले में का, तो इसमें का हो जाएगा आपका ओ बी, समझ रहे हैं। चलिए ए सी का वैल्यू है आपके पास एच माइनस एच, ये हो जाएगा, टोटल एच है ना, कैपिटल एच और स्मॉल एच है, तो यानी इसका वैल्यू क्या होगा एच माइनस एच बटा ए ओ का वैल्यू, तो ए ओ तो टोटल है ना यहाँ से यहाँ तक, यानी कि वो है कैपिटल एच बराबर C D, C D, C D कितना है आपके पास बी है और ये है आपका ए, क्रॉस मल्टीप्लाई करिए H A minus H A यही ना आएगा, और इधर क्या आ जाएगा एच बी। चलिए कैपिटल एच वाले को एक तरफ करते हैं तो H A minus H B ये उधर जाएगा प्लस का हो जाएगा एच ए, यहाँ से एच कॉमन हो जाएगा ना, बच जाएगा ए माइनस बी बराबर एच ए, यानी कि इसको इधर आते हैं भाग में तो आ जाएगा एच बटा एच बराबर हो जाएगा ए बटा ए माइनस बी, यही ना अनुपात निकालना था आपको। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, कह रहा है कि दो वृत्ताकार बेलन जिनका आयतन समान है, मतलब आयतन क्वेश्चन में क्या दिया है, समान दिया है, इक्वल दिया है, ठीक है, और उनकी ऊंचाई का अनुपात जो दिया है क्वेश्चन में एक अनुपात दो दिया है, तो उनकी त्रिज्या का अनुपात निकालना है। तो माना माना दोनों बेलनों या कह सकते हैं बेलनों की त्रिज्या का अनुपात, त्रिज्या का अनुपात हम लोग कुछ मान लेते हैं, चलिए हम लोग मान लेते हैं आर अनुपात आर, ठीक है, और क्या हम लोग, और जो ये ऊंचाई का अनुपात दिया तो ऊंचाई का अनुपात हम लोग एच अनुपात एच मान लेते हैं इस तरह से, ये है आपका एक अनुपात दो, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि आयतन समान है, तो आयतन समान है तो लिखे ऐसे लिख सकते हैं कि दोनों बेलनों के आयतन का अनुपात, आयतन का अनुपात, तो अनुपात आयतन का होगा आपका वन अनुपात वन, एक बटा एक होगा क्योंकि समान है ना आयतन, इसलिए एक अनुपात एक हो जाएगा। तो क्या होता है आयतन का फॉर्मूला, तो एक का होगा पाई आर स्क्वायर एच और नीचे वाले का भी वही पाई बड़ा आर स्क्वायर एच, ठीक है, एक बटा एक, पाई से पाई काट दीजिए, इसको आर बटा बड़ा आर का स्क्वायर कर सकते हैं और एच बटा एच का तो मान दिए एक बटा दो। चलिए इधर ले जाकर गुणा कर दीजिए तो आर बटा आर का स्क्वायर बराबर हो जाएगा दो बटा एक, स्क्वायर को रूट में भेज देते हैं उधर, तो आर बटा आर बराबर हो जाएगा रूट दो बटा एक, है ना, यानी रूट दो का तो रूट दो ही होगा और वन किसका होता है, वन का ही रूट होता है, यानी रूट दो अनुपात एक, यहाँ से इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नंबर बारह देखिए, दिया है कि एक छिन्नक के वृत्ताकार आधारों की त्रिज्या ए और ए है और ऊंचाई एच है, तो आयतन तो सिंपल फॉर्मूला है वन बाई थ्री पाई ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर इंटू है ना, प्लस में इंटू में आ जाएगा ए बी और इंटू में यहाँ बाहर हो जाएगा एच, यही ना फॉर्मूला होता है। चलिए अब देखिए इसमें कुछ आगे Objective क्वेश्चंस दिए गए हैं, वो बहुत ही इजी इजी क्वेश्चंस है, उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो इसी के साथ इस वीडियो को एंड करते हैं। तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबा दें, ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, कमेंट बॉक्स में लिखेगी हमारे वीडियोस कैसे लगते हैं आपको, और इससे रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो या किसी अदर चैप्टर्स के लिंक की जरूरत हो, किसी अदर सब्जेक्ट की लिंक की जरूरत हो, तो हमारे WhatsApp number seven three zero one double seven double eight double nine पे व्हाट्सअप करके आप लिंक्स को प्राप्त कर सकते हैं। Thanks for watching the video.